नमस्कार, hastakshep में आपका स्वागत है। मैं हूँ अमलेंदु उपाध्याय। इस बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं दिन भर की बड़ी खबरें dblive के सौजन्य से, उसके बाद कुछ मनोरंजन की क्लिप्स। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। तो आइए इस बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं दिन भर की बड़ी खबरें।
नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अंशिता। आज इस बुलेटिन में बात होगी राज्यसभा के सभापति पर कांग्रेस के गंभीर आरोपों की, ईवीएम पर supreme court में सुनवाई की। जानेंगे दिल्ली में आपके निशाने पर क्यों आया चुनाव आयोग, rahul gandhi ने मोदी सरकार पर अब लगाए कौन से आरोप, जानेंगे किसान आंदोलन से क्यों डरी मोदी सरकार, और बुलेटिन के आखिर में देखेंगे जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी तिरछी नजर। लेकिन दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर। supreme court से मनीष सिसोदिया को बड़ी राहत, हर हफ्ते की पेशी से मिली छूट। पहले हर सोमवार और गुरुवार को जाँच अधिकारियों के आगे होना पड़ता था पेश। भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वन नेशन वन इलेक्शन को बताया गेम चेंजर। इस बिल के आने से बढ़ेगी एक से डेढ़ प्रतिशत देश की जीडीपी। महाराष्ट्र में मंत्रिमंडल विस्तार पर अभी भी फंसा हुआ है पेच। दिल्ली में महायुति की बैठक, मंत्रालयों को लेकर भी चर्चा। शेयर बाजार में तेजी, 16 अंकों की बढ़त के साथ 81,526 पर बंद हुआ सेंसेक्स, 31 अंकों की बढ़त के साथ 24,641 पर बंद हुआ निफ्टी। अब ये तो थी सुर्खियां, बात आज की सबसे बड़ी खबर की। देश के इतिहास में पहली बार राज्यसभा के सभापति के खिलाफ विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लाया है। जगदीप धनखड़ पर आरोप लगाए हैं कि वो सभापति के रूप में अपने कर्तव्यों का ईमानदारी से पालन नहीं कर रहे हैं। वो सत्ता पक्ष के हक में बात करते हैं। India ने धनखड़ पर गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं rahul gandhi ने लोकसभा सभापति को खत लिखा है। तो संसद में कैसे बुरी तरह फंस गई है सरकार, देखिए ये रिपोर्ट।
देश के इतिहास में पहली बार राज्यसभा के सभापति के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दिया गया है। विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा की मांग कर रहा है, लेकिन अभी तक विपक्ष के नोटिस को ही स्वीकार नहीं किया गया। उल्टा सदन में विपक्ष की आवाज को दबाने की कोशिश हो रही है, जिसके चलते सदन की कार्रवाई नहीं चल पाई। बाद में India गठबंधन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि सभापति राज्यसभा में स्कूल के हेडमास्टर की तरह व्यवहार करते हैं। विपक्ष का सांसद पांच मिनट भाषण दे तो वे उस पर दस मिनट तक टिप्पणी करते हैं। सभापति सदन के अंदर प्रतिपक्ष के नेताओं को अपने विरोधी के तौर पर देखते हैं। सीनियर जूनियर कोई भी हो, विपक्षी नेताओं पर आपत्तिजनक टिप्पणी कर अपमानित करते हैं। उनके व्यवहार के कारण हम अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए मजबूर हुए हैं। खड़गे ने कहा कि आमतौर पर तो विपक्ष चेयर से प्रोटेक्शन माँगता है, लेकिन धनखड़ कभी सरकार की शान में कसीदे पढ़ने लगते हैं, कभी खुद को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एकलव्य बताते हैं। ऐसे में विपक्ष की कौन सुनेगा?
दूसरी तरफ विपक्ष के नेता rahul gandhi लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से मिले और उन्होंने बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे की अपमानजनक टिप्पणियों को सदन की कार्रवाई से निकालने को कहा। राहुल ने कहा कि निशिकांत के आरोप निंदनीय है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि विपक्ष चाहता है कि सदन चले। हम चाहते हैं कि 13 दिसंबर को संविधान पर चर्चा हो, जो पहले से तय था। मोदी सरकार अदानी पर घिरी हुई है और वो इस पर बात नहीं करना चाहती, इसलिए मुद्दे से भटका रही है और सदन की कार्रवाई नहीं चलने दे रही है। राहुल ने यह भी साफ कर दिया कि विपक्ष अदानी के मुद्दे को नहीं छोड़ेगा। साफ है, विपक्ष सदन चलाना चाहता है, लेकिन सरकार विपक्ष के मुद्दों को दबाने के लिए सदन से दूर भागती दिख रही है। सभापति के खिलाफ लाए गए अविश्वास प्रस्ताव को भी लटकाने की कोशिश हो रही है, लेकिन इंडिया गठबंधन ने साफ कर दिया है कि अगर इस सत्र में उनके प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया गया तो विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव को संसद के बजट सत्र में लेकर आएगा।
संसद ही नहीं, बीजेपी के खिलाफ अब इंडिया गठबंधन supreme court भी जाने को तैयार है। महाराष्ट्र में हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव के नतीजों को चुनौती देने की तैयारी हो गई। विपक्ष, बीजेपी, चुनाव आयोग और ईवीएम के खेल को अब supreme court में सामने लाने की तैयारी में है। तो क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के नतीजों को लेकर मचा घमासान अब supreme court पहुंचता दिखाई दे रहा है। इंडिया गठबंधन की तरफ से चुनाव नतीजों को supreme court में चुनौती देने का फैसला किया गया है। शुक्रवार को एक याचिका कोर्ट में दाखिल की जाएगी, जिसमें चुनाव धांधली और ईवीएम को लेकर शिकायत की जाएगी। शरद पवार की दिल्ली आवास पर हुई बैठक में इसे लेकर फैसला किया गया है। बैठक में दिल्ली के पूर्व सीएम अरविंद केजरीवाल, कांग्रेस सांसद अभिषेक मनु सिंघवी भी मौजूद थे। बैठक में केजरीवाल ने बताया कि हरियाणा और महाराष्ट्र की तरह दिल्ली में भी voting लिस्ट में हेराफेरी की जा रही है। शरद पवार गुट के नेता प्रशांत जगताप ने कहा कि महाराष्ट्र में बीजेपी को चुनाव जिताने के लिए चुनाव आयोग ने धांधली कराई है। मतदान से तीन दिन पहले तक voting लिस्ट में बदलाव किए गए। कई मतदाता जो एमवीए समर्थक थे उनके नाम काट दिए गए और फर्जी नाम जोड़ दिए गए। सोलापुर जिले की सोलापुर जिले की मालसिरस सीट से शरद गुट से चुनाव जीतने में कामयाब हुए उत्तम राव जांगड़ ने कहा कि मैं चुनाव जरूर जीत गया, लेकिन ईवीएम पर कोई भरोसा नहीं है। कई ऐसे बूथ जहां बीजेपी का वोट भी नहीं था, वहां भी बीजेपी जीती है। इस सीट में जांगड़ का गांव मरकरवाड़ी भी आता है, जहां से बीजेपी उम्मीदवार चुनाव जीत गया था और इसे लेकर जमकर बवाल भी मचा था। इसके बाद ही इंडिया गठबंधन में ईवीएम के मुद्दे को supreme court ले जाने पर चर्चा शुरू हो गई थी और अब ये मामला supreme court में आ रहा है। इस बीच इंडिया गठबंधन ने एक बार फिर ये डिमांड की है कि जब वीवीपैट की पर्चियां हैं तो फिर उन्हें गिनने में क्या परेशानी है। महाराष्ट्र की 288 सीटों पर हुई voting के बाद 23 नवंबर को जो नतीजे आए थे उसमें महायुति गठबंधन को 230 और एमवीए को 48 सीटों पर जीत मिली थी।
महाराष्ट्र के नतीजों को लेकर इंडिया गठबंधन supreme court जाने को तैयार है, तो दिल्ली के पूर्व सीएम चुनाव से पहले ही कोर्ट जा सकते हैं, क्योंकि जो सवाल महाराष्ट्र चुनाव को लेकर उठाए जा रहे हैं वो खेल दिल्ली में भी शुरू हो गया है।
केजरीवाल और दिल्ली की सीएम आतिशी निर्वाचन आयोग पहुँचे और voting लिस्ट में हो रही धांधली को लेकर शिकायत की। तो क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट।
अभी हाल ही में दो राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में एनडीए को मिली जीत को विपक्ष ईवीएम में धांधली कर जीतने का आरोप लगा रहा है। इस बीच दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी पर मतदाता सूची में धांधली करने के आरोप लग रहे हैं और एक बार फिर आम आदमी पार्टी ने पीसी कर बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। आपके वरिष्ठ नेता मनीष सिसोदिया ने दावा किया कि दिल्ली के सात विधानसभा क्षेत्रों में बीजेपी ने मतदाताओं के वोट कटवाने के लिए चुनाव आयोग पर दबाव डाला है। इसके सबूत हमारे पास हैं। आपकी पीसी में सिसोदिया के साथ आपसे राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने आरोप लगाया कि 29 अक्टूबर से अब तक दिल्ली के सात विधानसभा क्षेत्रों में बाईस हजार छह सौ उनचास वोट काटने के आवेदन चुनाव आयोग को मिले हैं। इनमें से कई आवेदन बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने दिए हैं। उदाहरण के तौर पर जनकपुरी विधानसभा में 24 लोगों ने कुल चार हजार आठ सौ चौहत्तर आवेदन किए, जो सभी बीजेपी से जुड़े हुए बताए जा रहे हैं, जबकि चुनाव आयोग के नियमों के अनुसार एक व्यक्ति एक दिन में 10 से ज्यादा आवेदन नहीं कर सकता है, लेकिन यहाँ सैकड़ों आवेदन एक ही दिन में किए गए हैं। आप नेताओं ने ये भी सवाल उठाया कि चुनाव से ठीक पहले इतनी बड़ी संख्या में वोट काटने की कोशिश आखिर क्यों की जा रही है। वहीं अब इस मामले में आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने चुनाव आयोग से मुलाकात की है, जिसके बाद केजरीवाल ने बताया कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के आगे 3000 पन्नों के सबूत रखे हैं कि किस तरह बीजेपी दिल्ली के मौजूदा लोगों के वोट कटवाने का षड्यंत्र रच रही है और ये जो वोट कटवाए जा रहे हैं ये अधिकतर गरीब, एससी, दलित, झुग्गी में रहने वाले और पूर्वांचली लोगों के हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि आपकी इन शिकायतों पर चुनाव आयोग आखिर क्या कार्रवाई करता है।
आम आदमी पार्टी पहले से ही किसी तरह की धांधली को लेकर सतर्क दिख रही है, तो विपक्ष के नेता rahul gandhi ने देश के लोगों के साथ हो रही धांधली पर सवाल उठाए हैं। rahul gandhi ने कहा कि मोदी सरकार ने सरकारी बैंकों को निजी फाइनेंसर में बदल दिया है, जो सिर्फ उद्योगपति को ही फायदा पहुँचाने का काम कर रही है। तो क्या कहा राहुल ने, देखिए ये रिपोर्ट। नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने मोदी सरकार पर पब्लिक सेक्टर बैंकों के दुरुपयोग का गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि ये बैंक आम जनता को किफायती लोन प्रदान करने के लिए बनाए गए थे, लेकिन अब इन्हें अमीर और ताकतवर कॉरपोरेट्स के लिए एक निजी वित्तीय साधन बना दिया गया है। rahul gandhi ने अखिल भारतीय बैंकिंग अधिकारी परिसंघ के एक प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात के बाद बैंकों की मौजूदा स्थिति पर ये चिंताएँ जताई।
I've just met the All India Banking Officers Association. Uh, they've raised multiple points, basically telling me how the very nature of the public sector banking system is being changed. These are serious issues that we want to raise in Parliament, but I don't think the government wants Parliament to run. Uh, so they're uh, distracting people, you know.
इस मुलाकात के बाद राहुल ने एक्स पर एक पोस्ट भी किया। राहुल ने लिखा, मैं अखिल भारतीय बैंकिंग अधिकारी परिसंघ के एक प्रतिनिधिमंडल से मिला, जिन्होंने हमारे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की स्थिति और आम लोगों पर इसके प्रभाव पर अपनी पीड़ा व्यक्त की है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को लोगों की तुलना में लाभ को प्राथमिकता देने के लिए मजबूर किया जा रहा है और इस प्रकार वे जनता को प्रभावी ढंग से सेवा देने में असमर्थ हैं। कर्मचारियों की कमी उनके समान अवसर के बिना अप्राप्य लक्ष्यों तक पहुँचने की उम्मीद की जाती है। महिला कर्मचारियों को बराबर का दर्जा नहीं दिया जाता है। अवसर या उन्नति और असंतुष्ट जनता का खामियाजा भुगतने को मजबूर मोदी सरकार को अपने धोखेबाज दोस्तों के लिए धन के असीमित स्रोत के रूप में पब्लिक सेक्टर बैंकों का इस्तेमाल बंद करना चाहिए। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में वर्ष के अंत में सरकार को लाभांश चेक देने के अलावा और भी बहुत कुछ होता है। राहुल ने आगे बताया कि पब्लिक सेक्टर के बैंकों को फ़ायदा कमाने के दबाव में डाल दिया गया है, जिससे वो आम लोगों की सेवा करने में असमर्थ हो गए हैं। rahul gandhi ने सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों की जनता की जीवन रेखा बताते हुए कहा कि मोदी सरकार इनका अपने दोस्तों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए इस्तेमाल कर रही है। राहुल ने सरकार से बैंकों के इस दुरुपयोग को तुरंत रोकने की मांग की है। तो अब rahul gandhi की इस मांग पर केंद्र सरकार का क्या रुख रहता है, ये देखने वाली बात होगी। सरकारी बैंक आम लोगों की मदद के लिए बनाए गए थे, लेकिन अब मोदी सरकार के दबाव में ये सिर्फ़ खास लोगों के मददगार बन गए हैं। तो मोदी सरकार सवालों में है। वैसे इस समय उन्नीस सौ इक्यानवे में संसद से बनाया गया प्लेसेस ऑफ़ वर्शिप एक्ट यानी पूजा स्थल विधेयक भी सवालों में घिर गया है। कोर्ट इस पर 12 दिसंबर से सुनवाई शुरू कर रहा है और इस बीच आरजेडी सांसद मनोज झा ने भी एक याचिका दायर कर दी है। तो क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट।
उन्नीस सौ इक्यानवे के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को लेकर दाखिल याचिका पर 12 दिसंबर को supreme court में अहम सुनवाई होनी है। इस याचिका में एक्ट की संवैधानिक वैधता को चुनौती दी गई है, लेकिन मामले की सुनवाई से ठीक एक दिन पहले आरजेडी के राज्यसभा सांसद मनोज झा supreme court पहुँच गए। उन्होंने कोर्ट में इस मामले में hastakshep अर्जी दाखिल की है। आरजेडी सांसद ने अपनी इस अर्जी में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे का बचाव किया है। इससे पहले सीपीआईएम और मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी मामले में hastakshep अर्जी दाखिल की गई है और इन दोनों पक्षों ने भी प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का ही बचाव किया है। इस तरह कुल छह याचिकाएँ और पाँच hastakshep आवेदन अब तक प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को लेकर supreme court में दाखिल हो चुके हैं, जिस पर chief justice Sanjiv Khanna, justice Sanjay Kumar और जस्टिस के वी विश्वनाथन की बेंच सुनवाई करेगी। आपको बता दें कि यह कानून 15 अगस्त 1947 को कट ऑफ डेट मानते हुए किसी भी पूजा स्थल के स्वरूप के साथ छेड़छाड़ करने पर रोक लगाता है। लेकिन अयोध्या विवाद को इस कानून से अलग रखा गया था, क्योंकि जब यह कानून अमल में आया तब यह विवाद पहले से ही कोर्ट में विचाराधीन था और अब तक यह केस खत्म भी हो चुका है। लेकिन इस तरह के विवाद खत्म नहीं हो रहे हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश के संभल में हिंसा देखी गई। जौनपुर के अट्टाला में जामा मस्जिद के नीचे नीलकंठ मंदिर का दावा किया गया है। वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर सुनवाई पहले से ही चल रही है। दिल्ली के जामा मस्जिद को लेकर भी सवाल उठाए गए हैं। यानी देखा जाए तो इस तरह की घटनाएँ लगातार सामने आ रही हैं और इस बीच अब वर्शिप एक्ट को भी चुनौती दे दी गई है।
ऐसे में अब supreme court का इस पर क्या फैसला आता है, ये देखने वाली बात होगी।
अब वर्शिप एक्ट पर supreme court का फैसला कई बड़े टकराव को शांत कर सकता है या फिर नए टकरावों को जन्म भी दे सकता है। वैसे सरकार पर भी इस समय सभी की नजर है कि वो किसानों के साथ टकराव को जारी रखेगी या फिर किसानों की मांग को स्वीकार करेगी। फिलहाल तो सरकार टकराव की राह पर ही दिखाई दे रही है। इस बीच किसानों ने सरकार पर डिजिटल स्ट्राइक का आरोप भी लगा दिया है। देखिए ये रिपोर्ट।
हरियाणा पंजाब के शंभू बॉर्डर पर पिछले 10 महीनों से प्रदर्शन कर रहे किसानों ने एक बार फिर दिल्ली कूच का ऐलान किया है। किसान 14 दिसंबर को एक बार फिर दिल्ली में कूच करेंगे। इस बीच किसानों का आरोप है कि उनके आंदोलन से घबराई मोदी सरकार अब उनके सोशल मीडिया अकाउंट पर पाबंदी लगा रही है। किसान नेता तेजवीर सिंह ने कहा कि वह अपने फेसबुक पेज पर पोस्ट डाल रहे हैं, लेकिन वो अपलोड नहीं हो पा रही है। तब उन्हें पता लगा कि फेसबुक पेज बंद हो गया है। इसके साथ भारतीय किसान यूनियन शहीद भगत सिंह का पेज बंद हुआ है। किसानों का कहना है कि केंद्र सरकार ये सब करवा रही है, क्योंकि इससे एक दिन पहले ही हमने लोगों से कहा था कि वह किसानों के समर्थन में सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करें। इसी के साथ किसानों के पंडाल से करीब 500 मीटर की दूरी पर पुल पर बनाए गए शेड को हरियाणा पुलिस मजबूत कर रही है। छत के ऊपर लोहे के एंगल लगाए गए हैं ताकि कोई ऊपर न चढ़ पाए, क्योंकि इसी जगह से 8 दिसंबर को पुलिस ने किसानों पर आँसू गैस के गोले छोड़े थे। बता दें कि पिछले 10 महीने से किसान अपनी कई मांगों को लेकर हरियाणा पंजाब के शंभू बॉर्डर पर डटे हुए हैं, लेकिन इसके बाद भी केंद्र सरकार उनकी मांगों को पूरा नहीं कर रही है, जिस पर विपक्ष लगातार हमलावर है।
तो अब किसान आंदोलन को दबाने की कोशिश हो रही है, तो दूसरी तरफ बांग्लादेश में भी अल्पसंख्यकों को दबाने की कोशिश चल रही है। यूनुस सरकार ने पहली बार हिंदुओं पर हमले की बात को स्वीकार किया है, तो साथ ही भारत के साथ रिश्तों को बांग्लादेश और कमजोर करने की कोशिश कर रहा है।
भारत बांग्लादेश के बीच का तनाव और बढ़ता दिखाई दे रहा है। बांग्लादेश में भारत के खिलाफ प्रदर्शन तेज हो गए हैं। अब पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया की party Bangladesh nationalist party BNP ने भारत के त्रिपुरा बॉर्डर तक लॉन्ग मार्च निकाला है। त्रिपुरा चली अभियान नाम से निकाले गए इस लॉन्ग मार्च की शुरुआत 11 दिसंबर को सुबह 9 बजे ढाका के नया पलटन से की गई। इस मार्च में बीएनपी के तीन सहयोगी दल, जातीयतावादी जुबो दल, स्वेच्छाधारी दल और छात्र दल शामिल रहे। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि वो अगरतला में बांग्लादेशी डिप्टी हाई कमीशन पर हमले, बांग्लादेश के राष्ट्रीय ध्वज का अपमान और सांप्रदायिक टकराव भड़काने की साजिश के विरोध में ये रैली कर रहे हैं। हालात को देखते हुए भारत भी अलर्ट मोड पर है। सीमा पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। लोकल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रदर्शन के दौरान बीएनपी लीडर रुहुल कबीर रिजवी ने कहा कि भारत नहीं चाहता है कि भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, मालदीव और श्रीलंका के लोग अपने घरेलू मामले खुद संभालें। हमें दिल्ली की बात क्यों माननी चाहिए? दिल्ली के नेता अब तक बांग्लादेशी लोगों की बहादुरी और हिम्मत पहचान नहीं पाए हैं। दरअसल हाल ही में भारत के विदेश सचिव विक्रम मिस्री बांग्लादेश के दौरे पर गए थे। इस दौरान उन्होंने वहाँ अल्पसंख्यकों पर हो रहे हमलों का मुद्दा उठाया और साथ ही भारत की चिंताएँ भी जाहिर की। उनके इस दौरे के बाद से बांग्लादेश में भारत विरोधी बयान तेज हो गए हैं और अब बीएनपी का ये प्रदर्शन सामने आया है।
इस बीच अमेरिका ने भारत और बांग्लादेश से अपने मतभेदों को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने की मांग की है। अमेरिका के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा कि हम चाहते हैं कि भारत और बांग्लादेश आपसी विवाद को बातचीत के ज़रिए शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाएँ, लेकिन मौजूदा हालात में दोनों देशों के बीच के रिश्ते और खराब होने के आसार नज़र आ रहे हैं।
और।
आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फेसबुक पेज को फॉलो करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब।